फ्रेंड्स, AI के साथ हम एक नए यूग में प्रवेश कर रहे हैं। Artificial Intelligence का विस्तार, टेक्नोलोजी के टून से भी कहीं ज़्यादा है। AI हमारे नए भविश्कों गड्ये का सबसे बड़ा आधार बन रही है। AI के एक बहुत बड़ी ताकत है लोगों को कनेक करने की उसकी क्षमता। AI के सही इस्तेमाल से सिर्फ देश की आर्थिक प्रगति ही सुनिश्चित नहीं हती। बलकि ये समानता और सामाजिक न्याय को भी पक्का करता है। इसलिए AI को अपने भविश्य के लिए अलत प्रकार के AI की भी ज़रुवत पड़ेगी। यानि AI को आल इंक्लूजिव बनाना पड़ेगा। आल आइडियाज को अपनाना पड़ेगा। AI की डेवलप्मेंट जर्णी जितनी ज्यादा इंक्लूजिव होगी। उसके परिणाम भी उतने ही ज्यादा इंक्लूजिव आएंगे। हमने देखा है कि पिछली शताब दिमें टेक्नोलोजी तक अनिक्वल एक्सेस की वज़े से समाज में मौजूद असमानताय और बढ़ गई थी। अब इस तरह की गलती से हमें पूरी मानवता को बचाना है। हम जानते हैं कि टेक्नोलोजी के साथ जब डेमोक्रिटिक बैल्यू जुड़ जाती हैं तो वो इंक्लूजिव की इंक्लूजन की दिशा में मल्टिप्लायर के तौर पर काम करती हैं। इसलिए आर्टिफिशल इंट्रिजेंस के भविश की दिशा भी हुमन बैल्यूज पर डेमोक्रिटिक बैल्यूज पर पूरी तरह निरिफर करेगी। आर्टिफिशल इंट्रिजेंस हमारी एफिसेंसी को बढ़ाने में बदत कर सकता है। लेकिन यह हम पर है कि हम इमोशन की भी जगह बनाए रखें। आर्टिफिशल इंट्रिजेंस हमारी इफेक्टिवनेश को बढ़ा सकती हैं। लेकिन ये हम पर है कि हम अपने एथिक्स को भी बनाए रखे इस दिशा में ये मंच विभिन्द देशों के बीच सहयोग बढ़ाने में मदद कर सकता है